StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आपने कब सुना था लास्ट टाइम कि दो एयरक्राफ्ट आपस में ही मिड एयर में यहाँ पर कोलाइड हुए हैं? एक बहुत बड़ा हादसा हुआ है यूएस के अंदर। और बेसिकली यहाँ पर मैं कमर्शियल एयरक्राफ्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, बताया जा रहा है कि जो एयर शोज होते हैं, जैसे भारत में भी आपने देखा होगा बेंगलुरु में एयर शो होता है, यलहंका एयर शो, और इनफैक्ट दिल्ली के पास भी जो गाजियाबाद है वहाँ पर भी एक एयर शो होता है। तो इस तरह का जो कुछ एयर शो है वो आपका यूएस के अंदर चल रहा था और वहाँ पर जो दो मिलिट्री एयरक्राफ्ट है, और ख़ास बात मैं आपको बता दूं ये दोनों military aircraft world war two era के हैं, वो दोनों मिड एयर में कोलाइड कर गए और इसकी वजह से बताया जा रहा है कि पाँच से छः लोगों की यहाँ पर मृत्यु हो सकती है। इसको डिटेल से जानेंगे और इसको लेकर काफ़ी कंसर्न्स भी हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और उसके क्लिप भी मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप study iq के साथ जुड़ सकते हैं, क्योंकि हमारे द्वारा जो पूरा फाउंडेशन है यूपीएससी का वो पढ़ाया जाता है। इसके अंदर आपको जितने भी फीचर्स हैं, जैसे कि Live Classes हो गया, नोट्स हो गए, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस हो गया मेंस exam के लिए, या फिर यहाँ पर आपको मेंटरशिप, कोई दिक्कत है, प्रॉब्लम है, कभी भी आप अपने मेंटर से पूछ सकते हैं। ये सब कुछ आपको मिलेगा हमारे वेबसाइट पर और ऐप पर जाना है और कोड इस्तेमाल करना है अंकित लाइव। ध्यान रखिएगा फोर्टीन नवंबर से ये जो पूरा Batch है वो स्टार्ट हो रहा है। पहले की भी बैचेस में आप ज्वाइन कर सकते हो, आपकी चॉइस है। See you guys there. And इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर भी जा सकते हैं, वहाँ पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या। देखिए, two vintage world war two era planes वो कोलाइड हो गए हैं, क्रैश हो गए हैं यूएस के अंदर। आपको पता होगा कई सारे स्टेट्स हैं, टोटल 50 स्टेट्स हैं यूएस के अंदर। और इसका अगर आप सदर्न साइड में देखोगे एक बहुत बड़ा स्टेट है, इनफैक्ट लार्जेस्ट स्टेट है, that is Texas, और वहां पर है Dallas एक जगह है, और वहां पर एक एयर शो चल रहा था, Dallas air show, और वहीं पर दो वर्ल्ड वॉर टू एरा के जो प्लेन्स हैं वो कोलाइड हुए हैं। जो फुटेज सामने आई है उसमें साफ-साफ दिख रहा है कि दोनों जो है वो काफ़ी लो एल्टीट्यूड पर थे। जब दोनों कोलाइड हुए तो काफ़ी लो एल्टीट्यूड पर थे और गिरने के बाद एक बहुत बड़ा जो फायर बॉल है ना, आग निकलता है ना बहुत बड़ा हवा में, वो भी हमें देखने को मिला। तो चलिए क्यों ना यहाँ पर इसका जो एक क्लिप सामने आया है जो इंटरनेट पर काफ़ी ज़्यादा चल रहा है, वो मैं आपको सबसे पहले यहाँ पर दिखा देता हूँ। छोटा सा क्लिप है दस सेकेंड का, ये आप देख सकते हो। तो जैसा कि आपने इसके अंदर देखा किस तरीके से, मतलब ऑलमोस्ट ग्राउंड के बहुत ज़्यादा नज़दीक थे, क्योंकि एयर शो जब चल रहा होता है तो काफ़ी सारे, अ, जो एक्शंस हैं, जो, जो पायलट्स हैं वो यहाँ पर दिखाने की कोशिश करते हैं, जो लोग वॉच कर रहे हैं उनको ज़्यादा मज़ा आ रहा होता है। लेकिन इस तरह की जो हादसा है काफ़ी ज़्यादा दुखद है। आप, आपने देखा किस तरीके से ग्राउंड के काफ़ी नज़दीक आई था ये, और जैसे ये कोलाइड हुए, मतलब कि क्रैश कर दिया, एक एयरक्राफ्ट ने दूसरे एयरक्राफ्ट का एकदम आधा कर दिया उसको, और वो ज़मीन पर जाकर जब गिरे तो काफ़ी बड़ा जो एक, एक फायर, अ, बॉल है वो हमें देखने को मिलता है। यहाँ पर हम कौन से एयरक्राफ्ट की बात कर रहे हैं मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो एक एयरक्राफ्ट है वो है आपका बोइंग का बी सेवेंटीन।
बी सेवेंटीन एक बॉम्बर है, मतलब कि इस एयरक्राफ्ट के माध्यम से जो बॉम्ब्स हैं वो गिराए जाते थे वर्ल्ड वॉर टू के दौरान। और बताया जाता है कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था बी सेवेंटीन बॉम्बर में, और जब जर्मनी पर कई सारे बॉम्ब्स गिराने थे तो काफ़ी बड़ा जीत में जो है बी सेवनटीन बॉम्बर का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल था। और आगे चलकर इसको स्क्रैप कर दिया गया है, लेकिन कई सारे जो एयर शोज हो गए, म्यूजियम्स हो गए, वहां पर बी सेवनटीन बॉम्बर आपको देखने को मिलेगा। जो दूसरा एयरक्राफ्ट है वो है आपका पी सिक्सटी थ्री किंग कोबरा। लेकिन ये वाला जो एयरक्राफ्ट है मैं आपको बता दूं, ये सोवियत एयरफोर्स के द्वारा यूज किया जाता था, वर्ल्ड वॉर टू में ही किया गया, लेकिन ये सोवियत एयरफोर्स के द्वारा किया जाता था। जहां तक इसके कैपेसिटी की सवाल की बात है तो बी सेवनटीन बॉम्बर में लगभग चार से पांच लोग आ सकते हैं और जो पी सिक्सटी थ्री है उसके अंदर सिर्फ एक पायलट आ सकता है। ऐसा यहाँ पर जो ऑर्गेनाइज कर रहे थे लोग उनके द्वारा बताया गया। उनका बेसिकली यही कहना था कि this was a world war two flight demonstration type air show, जहां पर कई सारे जो एयरक्राफ्ट हैं जो उनकी कैपेबिलिटीज हैं उनको दिखाने की कोशिश की जा रही थी। जहां तक कैजुअलिटीज का सवाल है, कितने लोगों की जानें गई हैं, तो अभी तक देखिए यहां पर अभी पुख्ता तौर पर यही बताया जा रहा है कि दो लोगों का जो नाम है वो तो सामने आ चुका है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली यहां पर छह लोगों की जान गई है ऐसा बताया जा रहा है। अब छह लोग की जान गई है मतलब इसका मतलब साफ-साफ होता है कि जो बॉम्बर है जिसमें पांच लोग तक आ सकते हैं उसमें पांच लोग बैठे होंगे, और जो सिंगल पायलट वाला एयरक्राफ्ट है किंग कोबरा उसके अंदर एक बैठा होगा, तब ये छह लोग हो सकते हैं। लेकिन एग्जैक्ट नहीं पता, दो लोगों का तो नाम सामने आ गया है, पांच से छह लोगों की मृत्यु हुई है ये बताया जा रहा है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि ये इतने पुराने जो एयरक्राफ्ट हैं उनको आखिरकार एयर शो के माध्यम से क्यों दिखाने की कोशिश की जा रही है, क्यों नहीं इसको बंद कर दिया जाता। तो देखो सबसे पहले तो यहाँ पर जो फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन है यूएस की, उन्होंने ये बताया कि हम इसकी पूरी जांच करेंगे। और ये जो पूरा एयर शो था मैं आपको बता दूं, इसका नाम है wings over Dallas air show. और ये जो एयर शो है वो तीन दिन का पूरा इवेंट है। और बेसिकली यहाँ पर जो वेटरन्स हैं उनको ऑनर करने के लिए बेसिकली इसको वेटरन डे के तौर पर भी देखा जाता है। मतलब जो पहले के लोग थे जिन्होंने फाइट किया था वर्ल्ड वॉर टू के बाद और उसके उस समय, तो उनको ऑनर करने के लिए लगभग जो है वो ये पूरा एयर शो यहाँ पर कराया जाता है, जिसमें जो पुराने एयरक्राफ्ट हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं। चार हज़ार से छः हज़ार लोग इसको वॉच कर रहे थे। और इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि ये अमेरिका का premier world war two air show है। तो वर्ल्ड वॉर टू से रिलेटेड जो एयर शोज हैं उसमें सबसे ऊपर आता है ये, और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ग्यारह नवंबर से तेरह नवंबर तक ये चल रहा था, जिसमें चालीस से ज़्यादा वर्ल्ड वॉर टू एरा के जो एयरक्राफ्ट हैं वो पार्टिसिपेट कर रहे थे। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन मैं बता दूं कि ये जो एयर शोज होते हैं इसको लेकर लंबे समय से कंसर्न्स जारी हैं। जो एयर शो के अंदर स्पेशली जो ओल्डर मिलिट्री एयरक्राफ्ट होते हैं जो पार्टिसिपेट करते हैं उसको लेकर बहुत ज़्यादा कंसर्न है। देखो एक सम, एक चीज़ समझिए, क्योंकि यहाँ पर हम ओल्डर मिलिट्री एयरक्राफ्ट की बात करें, एक तो एयर शो हो रहा है, एयर शो के अंदर कई सारे करतबबाजी दिखाई जाती है, अलग अलग प्रकार के एक्शंस दिखाए जाते हैं, और उसमें अगर पुराने मिलिट्री एयरक्राफ्ट पार्टिसिपेट करेंगे तो बहुत सारा चांसेस बढ़ जाता है कि वो क्रैश कर जाएं। दो हज़ार ग्यारह में इसी तरह से ग्यारह लोगों की मृत्यु हुई थी नेवादा में, जहाँ पर पी फिफ्टी वन मुस्टैंग जो है वो क्रैश हुआ था, वो भी लोगों में आके क्रैश हो गया था, स्पेक्टेटर्स में। ये वाला जो एयर क्रैश, ये जो क्रैश हुआ है मिड एयर में, इसमें बताया जा रहा है कि ग्राउंड पर ऐसा कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ है, किसी लोगों की जान नहीं गई है। 2019 में यहाँ पर बॉम्बर जो है वो क्रैश हुआ था, जहाँ पर सात लोगों की मृत्यु हुई थी। इस तरह के बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखने को मिलेंगे। 1982 से बताया जा रहा है कि 23 लोगों की जानें इसकी वजह से जा चुकी है। तो देखना होगा भारत के अंदर अक्सर जो हम एयर एयर शो वगैरह के अंदर तो ऐसा कोई क्रैश देखने को नहीं मिला, लेकिन हमारी जो एयरफोर्स है उसके पास आपको पता है मिग, तो ये जो एयरक्राफ्ट है वो वो मिग 21 आपको पता है कई बार हमें सुनने को मिलता है कि यहाँ पर क्रैश हुआ है, तो इसको हमें कहीं ना कहीं ध्यान देने की जरूरत है। बट I hope कि जो खबर आ रही थी आज सुबह से काफ़ी ज़्यादा कि दो Aircraft Collide हो गए मिड एयर, वो I hope कि आपको एकदम समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम डिफेंस की बात कर रहे हैं तो अभी रिसेंटली इंडियन आर्मी ने सिंगल विंडो फैसिलिटी लॉन्च किया है welfare and grievances redressal of Veer Naris. क्या बता सकते हो वीर नारीज कौन है इनमें से? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ ये तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं by using the code Ankit live, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।